Hi friends, welcome to my channel. और आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि म्यूचुअल फंड क्या होते हैं। उसके अलावा हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि टैक्स सेवर म्यूचुअल फंड क्या होता है या जिसे ELSS भी हम कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे पास जो इंडियन मार्केट है N S E and B S E में, उसमें कंपनीज अपनी जो कंपनी को है स्टॉक मार्केट में लिस्ट करती है और वो हर एक स्टॉक की अपनी अपनी एक प्राइस होती है जो दिन जब मार्केट खुलता है तो वो आगे ऊपर या तो अप की या डाउनवर्ड की तरफ जाती है, यानी उसकी जो रेंज है वो अपने स्टॉक प्राइस से कुछ अप या down depending upon the situation and the market condition ये अप या डाउन जाती है। एंड इसमें जो भी uh, लोग हैं बीच में ट्रेडिंग कर सकते हैं या ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हैं या इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं उस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए। म्यूचुअल फंड थोड़ा इससे अलग होता है। अब मान के चलिए कि आपके पास कुछ रुपए हैं और आप चाहते हैं कि 10 अलग-अलग कंपनियों में मैं इन्वेस्ट करूं और आपको नहीं पता है कि कौन सी कंपनी कितनी अच्छी है, तो म्यूचुअल फंड वहाँ पे काम आता है, क्योंकि mutual fund is like a, जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि कुछ समूह का फंड, तो ऐसा ही म्यूचुअल फंड का मतलब भी है। म्यूचुअल फंड में बहुत सारे स्टॉक, जो बहुत सारी कंपनीज हैं उसकी जो प्राइस, स्टॉक की प्राइसेस हैं उसको प्रोपोर्शन में लगाया जाता है, एक फंड को क्रिएट किया जाता है। एंड then उस फंड में जब आप पैसे क्रिएट करते हैं देन आपका जो लगाया हुआ इन्वेस्टमेंट पैसा है वो भी इन सारे स्टॉक के बीच में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, ठीक है। तो उसके बीच में इसमें रिस्क फैक्टर कम रहती हैं, इसलिए कम रहती हैं क्योंकि मान लीजिए आपने आज रिलायंस में कुछ रुपए लगाए स्टॉक मार्केट में, रिलायंस निफ्टी का टॉप कंपनीज में आता है। अगर आप ओवरव्यू जाएंगे निफ्टी फिफ्टी में तो आपको दिखेगी सबसे पहले पे जो नंबर आ रही है कंपनीज की वो आपको रिलायंस ही दिखेगी, रिलायंस इंडस्ट्री, जिसका मार्केट कैप सिर्फ सत्रह लाख करोड़ से भी ज़्यादा का है। तो मान लीजिए आपने इन रिलायंस में कुछ पैसे लगाए और वो कुछ समय के बाद पैसे डूब डूब नहीं, मतलब आप ये समझ सकते हैं क्योंकि रिलायंस बहुत बड़ी कंपनी है तो डूब तो नहीं सकती, बट पैसे हो सकते हैं कि उसके स्टॉक प्राइस एक साल तक कम ही रह गए। तो उस केसेस में म्यूचुअल फंड आपके सहारा बनता है। एंड म्यूचुअल फंड जो है वो अच्छे म्यूचुअल फंड वो इन सब चीज़ों को अलग अलग कंपनी में डिस्ट्रीब्यूट करता है एंड जिससे आपके पास प्रॉफिट एंड लॉस दोनों के चांसेस को बैलेंस आउट करते हुए एक रिस्क फ्री फंड बनाने की कोशिश करता है। ऐसा देखा गया है पिछले 20 सालों में कि म्यूचुअल फंड की जो रिटर्न है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, वो पर ईयर 10% से 12% की रही है। तो इसलिए इन म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए सलाह दी जाती है। जो न्यू बिगनर्स हैं, जो स्टॉक जो स्टॉक मार्केट को नहीं जानते, उनको ये सलाह दी जाती है। ELSS उसका जस्ट एक अपग्रेडेड वर्जन है। ELSS में क्या होती है कि ELSS फंड के अंदर जो आप आ, पैसा लगाते हैं उस पर आप टैक्स सेव कर सकते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, अगर ओल्ड टैक्स रेजिमे के अंदर एक कंपोनेंट आता है 80C, जिसके अंदर आप डेढ़ लाख तक की इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं एंड उस पर आप अपना टैक्स एक्सटेम्प करवा सकते हैं, यानी सेव कर सकते हैं। अगर आप 30% के ब्रैकेट में हैं तो आपकी जो टैक्स सेव हो सकती है वो यानी one fifty by three approx forty six thousand के करीब होती है, क्योंकि वहाँ पे फिर सेस का भी रोल आता है।
उस, उसी क्रम में अगर आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं तो वो तो टैक्स सेव के अंदर नहीं आएगा, बट अगर ऐसे म्यूचुअल फंड जिसका लॉक इन पीरियड तीन साल या तीन साल से ज़्यादा हो, वो टैक्स सेवर म्यूचुअल फंड कहलाती है, जिसको हम ELSS भी कहते हैं। अब ये जो ELSS fund है, इसके अंदर आप जब एक बार पैसा डालने डालते हैं तो ये जो चीज़ें हैं वो तीन साल के लिए आपके लिए ब्रेक हो जाती है। तीन साल के लिए जो ELSS fund है वो बेसिकली लॉक हो जाता है। तो अगर आप मान के चलिए कि एक, एक 2024 को आपने पैसा लगाया है तो आप ELSS के अंदर 2027 में ही ये पैसा विड्रॉ कर सकते हैं, उससे पहले आप ये पैसा विड्रॉ नहीं कर पाएंगे। और इसकी जो बेसिकली आप टैक्स सेविंग है ये आप 80C के अंदर इसको क्लेम कर सकते हैं। कुछ टैक्स मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ जो आपके लिए अच्छे हैं। जैसे मैंने भी इस quant tax saver plan growth tax saver में पैसे लगाए हैं एंड एक मैंने मिराए में ऐसे टैक्स सेवर में पैसे लगाए हैं। आपको मैं अपनी इन्वेस्टमेंट दिखाने की कोशिश करता हूँ और आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना इससे फ़ायदा होता है। जैसे मैं अगर आप मैं अपने इन्वेस्टमेंट में आ जाऊँ और इसमें मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ म्यूचुअल फंड, तो इसमें आप देखेंगे कि मैंने जो है ये जनवरी के करीब, मैंने जनवरी 2023 के करीब में इन्वेस्ट किया था एक लाख अट्ठाईस हज़ार और आज इसकी दाम जो है एक लाख तिरसठ हज़ार है, जो कि इसका 26% इंटरेस्ट जो मुझे इस साल मिला है। तो इस हिसाब से म्यूचुअल फंड एफडी या कोई अदर इन्वेस्टमेंट पर्पज से ज़्यादा अच्छा माना जाता है। ठीक है, अगर आपको इस पे टैक्स सेवर करना है और आप ऑलरेडी।